आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इन्फोसिस के बारे में। आज आने वाले हैं इन्फोसिस के Q2, Q3 के रिजल्ट्स। उससे पहले वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। लाइक और सब्सक्राइब दोनों का ही बटन आपको नीचे दिख रहा है, फ्री है, लाइक भी कर सकते हैं, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, नहीं क्लिक किया तो क्लिक कर दीजिए। अब हम बात करते हैं इन्फोसिस के Q3 के रिजल्ट के बारे में। उससे पहले लाइक शेयर नहीं किया तो कर दीजिए, और डिस्क्लेमर नहीं पढ़ा तो डिस्क्लेमर पढ़ लीजिए, डिस्क्लेमर पढ़ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम बात करेंगे इन्फोसिस के बारे में, रिजल्ट्स कैसे आ सकते हैं और प्लस चार्ट पैटर्न क्या इंडिकेट कर रहा है मार्केट ओपन होने के पहले, क्या इसमें कोई ट्रेड सेटअप बनता है? जी हाँ बिल्कुल, पॉजिटिव रिजल्ट्स, अच्छे रिजल्ट्स आने की उम्मीद है, इन लाइन रिजल्ट्स आने की उम्मीद है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं एटलीस्ट इन्फोसिस अपना जो 52 वीक हाई है उन्नीस सौ रुपये का, उसे ब्रेक करेगा, उसके आसपास तक आने की कोशिश करना चाहिए अच्छे रिजल्ट की उम्मीद पर, अच्छे रिजल्ट्स आने के बाद। अगर हम अभी बात करें इन्फोसिस की, तो इन्फोसिस अभी ट्रेड कर रहा है 1855 की कल की क्लोजिंग थी, आज ओपन होगा इसी के आसपास। तो क्या हो सकता है कि देखिए तीन परसेंट ऊपर की बाजू आपको टारगेट मिलेगा और तीन ही परसेंट का करीब करीब नीचे की बाजू आपका स्टॉप लॉस बन रहा है। तो easy one is to one का रिस्क टू रिवॉर्ड वाला ट्रेड बन रहा है। अगर कोई pure and pure trading perspective अगर कोई देखना चाहता है, क्योंकि काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ था, कंसोलिडेशन हुआ, ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट हुआ, अब वापस ऊपर जा रहा है, तो इसको भी ब्रेक करने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई रहेंगे अगर बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं तो। अगर किसी को प्योरली और प्योरली ट्रेडिंग पर्पस, पर्पस के हिसाब से ट्रेड करना है तो आज तीन रिजल्ट्स हैं, टीसीएस, आई, इन्फोसिस और विप्रो। उनमें से सबसे ज़्यादा मेरे को इन्फोसिस में एक अच्छा ट्रेडिंग सेटअप मिल रहा है। वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड है, यानी अगर फॉर एग्जांपल आपने लाख रुपए के इन्फोसिस के शेयर्स खरीदे तो या तो आपके तीन हज़ार रुपये चले जाएंगे या आपको तीन हज़ार रुपये आ जाएंगे कल के दिन रिजल्ट्स के बाद। कैसा मार्केट रिएक्ट करता है, क्योंकि देखिए रिजल्ट के बाद एनालिसिस करके चार्ट पैटर्न के ऊपर कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जब तो मेजोरिटी मूव आ चुका था, जब तो आपका जो ट्रेडिंग का अपॉर्चुनिटी था वो मिस हो चुका रहेगा। तो काफ़ी लोग बोलते हैं कि रिजल्ट्स आने के बाद एनालिसिस कीजिए, तब कोई मतलब नहीं है। रिजल्ट्स की एनालिसिस अलग होती है और रिजल्ट के बाद चार्ट पैटर्न की एनालिसिस करने का कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि जब मूव आ चुका होता है, मूव आने के पहले आपको प्रेडिक्ट करना है, तो अच्छे रिजल्ट्स के ऊपर अच्छा मूव प्रेडिक्ट कर रहे हैं, एटलीस्ट उन्नीस सौ तक जाना चाहिए स्टॉक, यानी आपको करीब करीब तीन परसेंट का रिस्क टू रिवॉर्ड मिल रहा है। अठारह सौ पचपन की क्लोजिंग है, अठारह सौ पचास के आसपास बाय कर सकते हैं। मैं कोई रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं, आप आपके एडवाइजर से कंसल्ट कीजिएगा। अठारह सौ का स्टॉप लॉस रखिएगा और उन्नीस सौ के टारगेट्स के लिए आप फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस, फिफ्टी रुपीज़ का टारगेट के लिए आप रख सकते हैं। और एक बार उन्नीस सौ आवे तो आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके अठारह सौ पचास अपने बाइंग लेवल पे ले आइएगा और फिर हर पच्चीस पचास पॉइंट पे आप उसको ट्रेल कर सकते हैं इवेंचुअली, और जहाँ तक ये जाता है वहाँ तक इसको होल्ड कर सकते हैं। और अगर स्टॉप लॉस हिट भी होता है तो तीन परसेंट कोई बहुत बड़ा नहीं होता है। हाँ, अगर आप आपकी लिमिट के अंदर करो तो बहुत बड़ा स्टॉप लॉस नहीं होता है तीन परसेंट का। अगर आपका कैपिटल ही एक लाख रुपए का है और तीन हज़ार रुपये तक की अगर आप रिस्क ले सकते हो तो बिल्कुल करिए। अगर आपका कैपिटल दस करोड़ रुपए का है और अगर आप पूरा का पूरा इसमें डाल दोगे तो वो थोड़ा सा नाइंसाफ़ी वाली बात हो जाती है, तो तब ज़्यादा आपका रिस्क टू रिवॉर्ड अच्छा नहीं रहेगा। लेकिन हाँ, कम कैपिटल के साथ अगर आपको करना चाहे तो आप कर सकते हो। और ऑप्शंस के अंदर अगर हम बात करें तो Options far out of the money अगर आप बाय करोगे, क्योंकि रिजल्ट्स के बाद इन्फोसिस के अंदर मूवमेंट काफ़ी क्विक आता है, तो 1900 का अगर आप कॉल ऑप्शन बाय करते हो तो उसे हेज भी कर लीजिएगा, साथ ही में ऊपर के कॉल ऑप्शन बेच दीजिएगा, या अगर आप पुट ऑप्शन सेल कर रहे हो तो नीचे के पुट ऑप्शन बाय कर लीजिएगा, हेज करके कीजिएगा। जो भी करोगे आप आपके एडवाइजर से कंसल्ट कीजिएगा। मोमेंटम अच्छा है, ऊपर आने के chances are very high, results अच्छे आएंगे, अपने हायर एंड तक एक बार टेस्ट करना चाहिए। बाकी जो भी ट्रेड है वो आप आपके एडवाइजर से कंसल्ट कीजिएगा। मेरा एडवाइस तो इसमें लॉन्ग ही रहने का होगा, और अगर कोई इन्वेस्टर है तो बने रहिए, बेचने की घाई मत कीजिएगा। ये मेरा व्यू है और मैं कोई रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ।
क्या आपको भी सीखना है टेक्निकल्स और फंडामेंटल्स स्टॉक मार्केट के बारे में, कंपनीज के बारे में, पीई रेशियो, सीएजीआर, ये सब क्या होता है, रिजल्ट्स को कैसे डिकोड किया जाता है, चार्ट्स कैसे अलग-अलग फाइंड आउट किए जाते हैं, हेड एंड शोल्डर, फिर आपका ट्रेंड लाइन क्या होता है, अलग-अलग बेसिक टू एडवांस अगर आपको जाना है टेक्निकल्स और फंडामेंटल्स के अंदर तो FREE COURSE आ चुका है हमारी वेबसाइट www.techinuse.in पर। सिर्फ आपको उस वेबसाइट पर जाना है और Upstox के साथ एक डीमैट अकाउंट ओपन करवा लेना है, क्योंकि भाई साहब जब सीखोगे तो उसको इंप्लीमेंट किस पे करोगे, इंप्लीमेंट करने के लिए आपके पास एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए। तो Upstox के साथ एक डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए और फ्री में इस कोर्स के अंदर एनरोलमेंट लीजिए।